लेटेस्ट खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट खबरे सबसे पहले तथ्यों के बारे में जानते हैं नहीं तो तयार हो जाएए अपने दातों तले उंगली चबाने के लिए ये बाते हैं ही इतनी हैरान कर देने वाली मंदिर के उपर जंडा हमेशा हवा के विप्रीत दिशा में लाहराते हुए पाया जाता है पूरी में किसी भी जगह से आप मंदिर के उपर लगे सुदर शंचक्र को देखेगे तो वे आपको सामने ही लगा देखेगा सामाने दिन के समय हवा समुद्र से जमीम की तरफ आती है और शाम के दोरान इसके विप्रीत लेकिन पूरी में इसका उल्टा होता है आप कभी भी किसी पक्षिया विमानों को मंदिर के उपर उड़ते हुए नहीं पाएगे इसके अलावा मंदिर के मुख्य गुमबद की चाया दिन के किसी भी समय अद्रिश है मंदिर के अंदर पकाने के लिए भोजन की मात्रा पूरे वर्ष के लिए रहती है प्रसाद की एक भी मात्रा कभी भी व्यर्थ नहीं जाएगी चाहे तो कुछ हजार लोगों से बीस लाख लोगों को खिला सकते हैं मंदिर में रसोही, प्रसाद, पकाने के लिए साथ बरतन एक दूसरे पर रखा जाता है और लकड़ी पर पकाया जाता है इस प्रक्रिया में शीर्ष बरतन में सामगरी पहले पकती है फिर क्रमश नीचे की तरफ एक बाद एक पक्टे जाती है मंदिर के सिंग द्वार में पहला कदम प्रवेश करने पर मंदिर के अंदर से आप सागर द्वारा निर्मित किसी भी द्वनी नहीं सुन सकते आप मंदिर के बाहर से एक ही कदम को पार करें जब आप इसे सुन सकते हैं इस अद्भुत चमतकार कुश्राम कुस्पष्ट रूप से देखा जा सकता है